नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे HFCL SHARE के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे जो है निवेश करना चाहिए नहीं, और जो इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिलेंगे, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बनेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपको जो है गाइस क्लियर करके देंगे। इस शेयर के जो है फंडामेंटल जो है वो क्या इंडिकेट करे, चार्ट सेटअप जो है वो क्या इंडिकेट करे, टेक्निकल लेवल जो है वो क्या इंडिकेट करे, सारा हम आपको जो है ए टू जेड क्लियर करके देंगे। तो गाइज़ अगर आप इस शेयर में निवेशक हैं, निवेश करने की सोच रहे हैं तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए जो है स्टॉक एनालिसिस शुरू करते हैं गाइज़।
तो गाइज़ यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे HFCL SHARE के बारे में, शेयर की जो है फंडामेंटल्स और फाइनेंशियल्स क्या जो है इंडिकेट कर रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे शेयर का मोमेंटम देख ले तो पिछले पाँच दिनों में स्टॉक सिर्फ दो परसेंट उछला है। पिछले छः महीनों में जो है नौ परसेंट तक की गिरावट हमें देखने को मिली है। एक सॉरी एक महीने में नौ परसेंट की, छः महीनों में जो है बिल्कुल भी जो है तेज़ी नहीं हुई, ना ही स्टॉक गिरा, एक ही रेंज में जो है ट्रेड होता हुआ हमें दिखा है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो है नौ परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिली है। तो गाइज़ इससे हमें साफ पता लगता है कि जो शेयर है गाइज़ वो एक ही रेंज में जो है काफ़ी टाइम से जो है फंसा हुआ है और काफ़ी टाइम से एक ही जगह जो है फंसा हुआ, क्योंकि स्टॉक में जो था बहुत बड़ा क्रैश आया था 2000, जब 2000 का टाइम आया था उस टाइम स्टॉक में बड़ा बड़ा क्रैश आया था, क्योंकि ये के टेन स्टॉक था, केतन पारेख का स्टॉक था। और जब वो स्कैम सामने आया तो उसके बाद से इस स्टॉक में काफ़ी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली। लेकिन अभी जो है कंपनी की पी रेशो थर्टी वन के आसपास चल रही है, तो कंपनी का स्टॉक ना ही ज़्यादा ओवर वैल्यूड जोन में, ना ही ज़्यादा अंडर वैल्यूड जोन में, एक फेयर प्राइस पे आपको मिल रहा है। बाकी फाइनेंशियल्स के बारे में बात करें तो कंपनी के जो अभी क्वार्टर रिजल्ट है उसमें रेवेन्यू भी कंपनी का गिरा है, नेट इनकम भी गिरी है, प्रॉफिट मार्जिन भी गिरे हैं और ऑपरेटिंग इनकम भी गिरी है। पिछले क्वार्टर में जो एक शानदार रिजल्ट कंपनी ने पेश किया था, इस क्वार्टर में जो है वो नहीं कर पाई कंपनी पोस्ट और एक गिरावट वाला माहौल हमें देखने को मिला। तो इसकी वजह से एक वीक सेंटीमेंट और एक वीक ट्रेंड इसमें देखने को मिल सकता है। लेकिन लॉन्ग टर्म ग्रोथ स्टोरी जो इसमें अभी भी इंटैक्ट है। आपको पता है एक तो फाइबर ऑप्टिकल केबल जो है उससे रिलेटेड जो है इनका बिजनेस काफ़ी आने वाले टाइम में बढ़ेगा। भारती एयरटेल, रिलायंस जियो से इन्हें काफ़ी बड़े बड़े ऑर्डर्स मिले और ऊपर से गवर्नमेंट ने जो फाइबर ऑप्टिकल केबल पे जो है बैन लगाया हुआ है, सॉरी एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई है इंपोर्ट पे, उससे भी इन्हें जो है एक बेनिफिट होगा। तो मैं गाइस यही कायम यही राय दूंगा, long term point of view से इसमें बैठिए, लॉन्ग टर्म में ये आपको जो है मल्टी बैगर रिटर्न बनाने की क्षमता जो है रखता है। तो इस शेयर में आप long term point of view से बैठिए। बाकी फंडामेंटल्स फाइनेंशियल्स जो है कंपनी की एवरेज है, ठीक है गाइस, ना ही ज़्यादा ख़राब है ना ही ज़्यादा ठीक है, और स्टॉक की वैल्यूएशन भी ठीक ठाक है गाइस। तो चलिए अब इसका चार्ट सेटअप आपको एक्सप्लेन करते हैं।
तो गाइज़ यहाँ पे अब आपको HFCL का चार्ट सेटअप एक्सप्लेन करते हैं। तो सेटअप जो है चार्ट का काफ़ी जो है ठीक बन रहा है, पर एक कंसोलिडेशन फेज आप देख सकते हैं यहाँ पे वीकली चार्ट फ्रेम में आप देख सकते हैं हमें जो है बनता हुआ दिख रहा है, एक ही रेंज में जो है स्टॉक ट्रेड होता हुआ दिख रहा है। तो मैं आपको यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, अगर आप जो लोग जो है HFCL में इन्वेस्टेड है तो आपको काफ़ी ज़्यादा जो है एक पेशेंस रखना पड़ेगा और as a long term investor बैठना पड़ेगा, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ये शेयर जो आपको मुझे नहीं लगता ज़्यादा जो है रिटर्न बना के देगा अभी के लिए। बाकी शॉर्ट टर्म में तो ये शेयर आपको जो है बिल्कुल ही ट्रैप कर देगा। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा, चार्ट सेटअप के हिसाब से अभी एक इसमें काफ़ी बेकार सेंटीमेंट बना है। ये रेंज टूटना गाइस बहुत ज़रूरी है, जो ये एक रेंज में जो है ट्रैप हुआ है स्टॉक, इसे तोड़ना स्टॉक के लिए बड़ा ज़रूरी है, तब जाके इस शेयर में जो है एक रैली हमें बनती हुई दिखेगी। तो मैं आपको यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, एक बार ये रेंज टूट जाए तब जो है शेयर में एक रैली बनेगी, लेकिन तब तक के लिए शेयर में एक वीक सेंटीमेंट और एक कंसोलिडेशन फेज और एक रेंज बाउंड मोमेंटम आपको जो है देखने को मिलेगा। तो गाइज ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।